आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री ARVIND KEJRIWAL ने माना है कि दिल्ली की सड़कों की हालत ज्यादा खराब है और उन्हें जल्द ठीक किए जाने की जरूरत है। ये बात उन्होंने शुक्रवार को विधानसभा में भाषण देते हुए कही। उन्होंने बताया कि इसके लिए उन्होंने सीएम आतिशी को एक पत्र भी लिखा है, जिसमें सड़कों को जल्द ठीक करवाए जाने का अनुरोध किया गया। उन्होंने कहा कि उनके जेल जाने के पहले ही सड़कों की बुरी हालत थी। उनके जेल जाने के बाद सड़कों की रेगुलर रिपेयरिंग भी नहीं होने दी गई, जिससे सड़कें और ज्यादा खराब हो गई। उन्होंने कहा है कि दिल्ली की मुख्यमंत्री आतिशी को एक पत्र लिखा है, जिसमें सभी रुके हुए कामों को करने के लिए युद्ध स्तर पर काम करने के लिए कहा गया और दिन रात मेहनत करने की बात कही गई है। इसी के साथ उन्होंने बीजेपी पर आरोप लगाया कि उन्हें जेल भेजने का एकमात्र मकसद दिल्ली को ठप करना था। उन्होंने ये भी कहा कि दिल्ली में काफी बारिश भी हुई है, जिससे सड़कें खराब हो गई हैं। ऐसे में सभी मंत्रियों और विधायकों के साथ सड़कों पर उतरकर असेसमेंट करवाएं कि कौन कौन सी सड़कें खराब हैं, उनको तुरंत ठीक करवाया जाए। आइए आपको सुनवाते हैं ARVIND KEJRIWAL ने क्या कुछ कहा।
कल भी मैं आतिशी जी के साथ डी यू में गया था, वहां पे भी सड़क टूटी हुई थी और आज इस सड़क पे आए हैं। तो मैं आतिशी जी से यही निवेदन करूंगा कि पूरी दिल्ली में पी डब्ल्यू डी की जितनी सड़कें हैं, इन सारी सड़कों का एक तुरंत अगले तीन चार दिन में एक असेसमेंट करवा लेते हैं। अब हम अपने सारे विधायकों को, सारे मंत्रियों को सड़क पे उतार के एक असेसमेंट कर लेंगे। जो जो सड़कें टूटी हुई हैं, आने वाले कुछ महीनों के अंदर उन सारी सड़कों की युद्ध स्तर के ऊपर रिपेयर हम शुरू कराएंगे ताकि दिल्ली के लोगों को दिक्कत ना हो। मैं जेल चला गया था, इस वजह से काफी काम इन लोगों ने रोक दिए, लेकिन जनता को मैं आश्वासन देना चाहता हूं कि मैं आ गया हूं। जितने रुके हुए काम थे सारे काम अब दोबारा चालू कराएंगे।
चुनाव को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं, कल भी रात में
मैं आश्चर्यचकित हूं कि आज देखिए, एम सी डी के कानून में साफ साफ लिखा है कि कॉरपोरेशन का सिटिंग बुलाने की, सदन की सिटिंग बुलाने का अधिकार केवल और केवल मेयर को है और किसी को नहीं है। एल जी साहब नहीं बुला सकते, कमिश्नर नहीं बुला सकते, केवल और केवल मेयर सदन का वो बुला सकती हैं और मेयर उसकी, जब सदन होगा तो मेयर उसकी अध्यक्षता करेंगी। ये क्या है कि भाई एल जी साहब ने सदन बुला दिया और उसकी अध्यक्षता कोई ऑफिसर, कल को तो ये लोकसभा की अध्यक्षता कहेंगे कि होम सेक्रेटरी लोकसभा की अध्यक्षता करेगा।
ARVIND KEJRIWAL ने कहा कि हमें दिन रात मेहनत करनी होगी और सभी रुके हुए काम पूरे करने होंगे। उन्होंने आम आदमी पार्टी के विधायकों से भी खास अपील की है। मनीष सिसोदिया जी और मुझे गिरफ्तार करके इन लोगों ने पहले ही हमारा बहुत समय खराब कर दिया। इससे पहले कोरोना में भी काफी टाइम चला गया। अब ऐसे में हमें दिन रात मेहनत करनी होगी। उन्होंने कहा कि सबकी ड्यूटी लगाई जाएगी, सबको रात में या सुबह जल्द ही निकलकर सड़कों का मुआयना करना होगा। जो सड़कें टूटी हैं उन्हें एक साथ ठीक करवाने का आदेश आतिशी दे देंगी।